नमस्कार दोस्तों, आप सभी का UPSTUDY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है। आज की क्लास का हमारा टॉपिक होने वाला है मूंगफली की खेती। तो मूंगफली की खेती से संबंधित जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं के बारे में आज की क्लास होने वाली है। यदि आज की क्लास आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। आज की क्लास हर एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। अधिकतर जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उन्हीं के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज की क्लास टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली का उत्पत्ति स्थल है ब्राजील, भारत, चीन, अमेरिका। तो जो मूंगफली का उत्पत्ति स्थल है वो किस देश को माना जाता है? ब्राजील को माना जाता है। ब्राजील देश को मूंगफली का उत्पत्ति स्थल माना जाता है। तो इसका ए राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से गरीब का बादाम है मूंगफली, तारा मीरा, अरंडी या फिर सोयाबीन। तो जो गरीब का, गरीब का बादाम मूंगफली को कहते हैं। गरीब का बादाम मूंगफली को कहा जाता है। अब बात करें मूंगफली की तो सबसे पहले बॉटनिकल नेम क्या है? तो मूंगफली का बॉटनिकल नेम है अरेकिस, अरेकिस हाइपोजिया। मूंगफली का बॉटनिकल नेम क्या है? अरेकिस हाइपोजिया। अरेकिस है वो ग्रीक भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का शब्द है? अरेकिस ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ क्या है? दलहन। अर्थ क्या है उस जिसका, इसका अर्थ है दलहन या फिर पोड। इसका अर्थ है। हाइपोजिया की बात करें, हाइपोजिया भूमि सतह, भूमि सतह के नीचे। अब बात करते हैं कुल के बारे में। मूंगफली का कुल क्या है? लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। गुणसूत्रों की संख्या की बात करें तो 40 गुणसूत्र पाए जाते हैं। फल की प्रकार की बात करें तो फल का प्रकार है पोड। कोच किस प्रकार का फल पाया जाता है? पोड पाया जाता है। मूंगफली का जो फल होता है वो क्या कहलाता है?
मूंगफली का फल क्या कहलाता है? नट कहलाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि मूंगफली का जो फल होता है वो क्या कहलाता है? नट कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली उत्पादन में राजस्थान का अग्रणी जिला कौन सा है? झालावाड़, सीकर, जयपुर या फिर बीकानेर। तो राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में मूंगफली उत्पादन में अग्रणी जिला बीकानेर जिला है। कौन सा है? बीकानेर जिला है। जबकि विश्व की बात करें तो विश्व में मूंगफली उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? उत्पादन में, तो उत्पादन में बात करें तो चीन का है और क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो भारत का प्रथम स्थान है मूंगफली उत्पादन में। भारत की बात करें तो भारत में गुजरात प्रथम स्थान पर है, जबकि राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में मूंगफली उत्पादन में बीकानेर जिला अग्रणी स्थान रखता है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किसका है मूंगफली उत्पादन में, तो इसका राइट आंसर माना जाएगा भारत देश। क्वेश्चन ये बन सकता है कि भारत में मूंगफली उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? गुजरात है। मूंगफली एनआरसी, एनआरसी मूंगफली अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? जूनागढ़ गुजरात में, जूनागढ़ गुजरात में है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मूंगफली अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो उसका राइट आंसर होगा जूनागढ़ गुजरात। विश्व में उत्पादन में चीन प्रथम स्थान रखता है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत प्रथम स्थान रखता है। भारत की बात करें तो भारत में गुजरात और राजस्थान की बात करें तो बीकानेर जिला अग्रणी स्थान रखता है मूंगफली उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली का फल है, मूंगफली का फल है, मूंगफली का फल है गाइट्रोजन, नोडुलिन, पीला सोना या फिर पोड। तो इसका डी राइट आंसर होने वाला है। मूंगफली का फल हो, फल का प्रकार क्या है? फल का प्रकार, फल का प्रकार तो पोड है, तो इस क्वेश्चन का डी राइट आंसर होने वाला है। लेकिन फल को क्या कहते हैं? मूंगफली को फल को किस नाम से जाना जाता है? नट के नाम से जाना जाता है।
मूंगफली का फल तो पोड है, लेकिन किस प्रकार का फल है? नट का फल का, फल का प्रकार है। तो इस क्वेश्चन का डी राइट आंसर माना जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली के दानों में प्रोटीन की मात्रा कितनी प्रतिशत पाई जाती है? 20 प्रतिशत, चालीस से बयालीस प्रतिशत, छब्बीस प्रतिशत या फिर तीस से पैंतीस प्रतिशत। तो मूंगफली में यदि प्रोटीन की बात करें तो मूंगफली के दानों में प्रोटीन की मात्रा कितनी प्रतिशत पाई जाती है? मूंगफली के दानों में प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है छब्बीस प्रतिशत, जबकि तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है? चालीस से पैंतालीस प्रतिशत, चालीस से पैंतालीस प्रतिशत। इस क्वेश्चन का सी राइट आंसर होने वाला है। मूंगफली के दानों में प्रोटीन की मात्रा छब्बीस प्रतिशत पाई जाती है, जबकि तेल की मात्रा पैंतालीस प्रतिशत पाई जाती है। ये क्वेश्चन दो तीन बार एग्जाम में पुटअप हुआ हुआ है, जेट और एजी सुपरवाइजर में चार बार रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है कि मूंगफली में प्रोटीन की मात्रा कितनी पाई जाती है, तो मूंगफली के तेल में कितनी, मूंगफली के दानों में तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है, तो प्रोटीन छब्बीस प्रतिशत और तेल चालीस प्रतिशत। सोयाबीन के दानों में प्रोटीन चालीस प्रतिशत और तेल पाया जाता है बीस प्रतिशत पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली में दाना और छिलका का अनुपात कितना होता है? चालीस अनुपात पचपन, दस अनुपात पच्चीस, सत्तर अनुपात तीस या तैंतीस अनुपात छियासठ। तो दाना और छिलके का अनुपात होता है मूंगफली में वो कितना होता है? दाना और छिलके का अनुपात होता है सत्तर अनुपात तीस। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। अब बात करते हैं मूंगफली की। तो मूंगफली की जो खली होती है, मूंगफली की खली में सात पॉइंट तीन प्रतिशत नाइट्रोजन पाई जाती है, जो सर्वाधिक पाई जाती है। मूंगफली की जो पौधा है वो सी थ्री पौधा है, एस डी पी प्लांट है। और परागण की क्रिया की बात करें तो परागण की क्रिया क्या है? स्वपरागित फसल है। स्वपरागित फसल है। किस प्रकार की फसल है? स्वपरागित फसल है मूंगफली की। बलुई दोमट मृदा सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। बलुई दोमट मृदा सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली की झुमका वैरायटी की प्रति हेक्टेयर कितनी बीज दर रखी जाती है? यदि झुमका वैरायटी की बुआई की जा रही है मूंगफली की तो बीज दर कितनी रखी जाएगी? यदि झुमका वैरायटी की बुआई की गई है तो बीज दर रखी जाती है अस्सी से सौ के जी, झुमका। और यदि फैलने वाली की किस्मों की बुआई की जा रही है तो 60 से 80 किलो बीज दर रखी जाती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 80 से 100 के जी। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। एक बार प्रॉपर तरीके से देखते हैं बीज दर, मूंगफली की बीज दर। तो यदि झुमका वाली किस्मों की बुआई की जा रही है तो उनमें बीज दर रखी जाती है 80 से 100 किलो प्रति हेक्टेयर, जबकि यदि फैलने वाली किस्मों की बुआई की जा रही है तो उनमें बीज दर रखी जाती है 60 से 80 केजी प्रति हेक्टेयर। फैलने वाले किस्मों की बीज दर कम रखी जाती है, जबकि झुमका किस्मों की बीज दर अधिक रखी जाती है। बीजोपचार की बात करें तो बीजोपचार में बायोस्टीन, बायोस्टीन, क्लोरोपाइरीफॉस और राइजोबियम कल्चर के तीन पैकेट प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीजोपचार किया जाता है। यदि बुआई की बात करें तो मई जून माह में, मई जून माह में मूंगफली की बुआई की जाती है। आर इंटू पी की बात करें तो गुच्छेदार यानी झुमके वाली किस्मों में तो आर इंटू पी की दूरी रखी जाती है पंद्रह तीस इंटू पंद्रह, जबकि फैलने वाली किस्मों की कितनी रखी जाती है पैंतालीस इंटू पंद्रह सेंटीमीटर दूरी रखी जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली की फैलने वाली किस्मों में कितने दिनों की सुसुप्त अवस्था पाई जाती है? एक माह है, चार माह है, चार से छह माह है या फिर दो से तीन माह है। तो जो फैलने वाली किस्में होती है उनमें दो से तीन माह की सुसुप्त अवस्था पाई जाती है। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। जबकि गुच्छेदार किस्मों में सुसुप्त अवस्था, झुमका किस्मों में सुसुप्त अवस्था नहीं पाई जाती। फैलने वाली किस्मों में दो से तीन माह की सुसुप्त अवस्था पाई जाती है। सुसुप्त अवस्था को तोड़ने के लिए दानों को उच्च तापमान पर, उच्च तापमान पर उपचारित किया जाता है। इसके अलावा यदि बात करें तो इसके अलावा जो नेप्थलिक एसिटिक एसिड हार्मोन और इंडोल एसिटिक एसिड हार्मोन है उनका छिड़काव किया जाता है। यदि फैलने वाली यानी कि जो फैलने वाली विस्तारी किस्मों का यदि बुआई की गई है खेत में, अगर उनमें सुसुप्त अवस्था पाई जाती है उनमें दो से तीन माह की, उसे तोड़ने के लिए नेप्थलिक एसिटिक एसिड और इंडोल एसिटिक एसिड हार्मोन का छिड़काव किया जाता है। यानी इस सुसुप्त अवस्था में ना तो वृद्धि होती है ना ही कोई फल लगता है, जैसे है वैसे की वैसे ही रहती है। तो दो से तीन माह की जो सुसुप्त अवस्था होती है इसे तोड़ने के लिए नेप्थलिक एसिटिक एसिड का छिड़काव किया जाता है।
नेप्थेलिक एसिड एसिटिक एसिड का छिड़काव किया जाता है। इसके अलावा यदि बात करें जो फैलने वाली किस्में हैं, कौन सी फैलने वाली किस्में हैं, वो 130 से 150 दिन में, 130 से 150 दिन में तैयार होती है। जबकि जो झुमका वैरायटी होती है वो 100 दिन में तैयार हो जाती है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि झुमका वैरायटी कितने दिन में तैयार हो जाती है पककर 100 दिन में, जबकि फैलने वाली वैरायटी 100 से 130 से 150 दिन में पककर तैयार होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली की फसल में प्रति हेक्टेयर कितनी जिप्सम डाली जाती है? 150 किलो प्रति हेक्टेयर, 250 किलो प्रति हेक्टेयर, 350 किलो प्रति हेक्टेयर या फिर 200 किलो प्रति हेक्टेयर। तो मूंगफली की फसल में मूंगफली की फसल में जिप्सम की मात्रा डाली जाती है, वो डाली जाती है 250 किलो प्रति हेक्टेयर। कितनी डाली जाती है? 250 किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से जिप्सम डाली जाती है, क्योंकि मूंगफली में एक पॉपिंग विकार होता है जिसके कारण दाने नहीं बनते और जिप्सम में कैल्शियम पाया जाता है, इसलिए दाने अच्छी तरीके से बन जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पोपिंग व्याधि का संबंध किस फसल से है? सोयाबीन, तिल, कपास या फिर मूंगफली। तो जो मूंगफली में पोपिंग पोपिंग व्याधि का संबंध किससे है? मूंगफली से। इससे मूंगफली से पोपिंग व्याधि का संबंध है। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। पोपिंग में यानी कि पोपिंग क्रिया, जो पोपिंग विकार होता है इसमें कैल्शियम की कमी से, कैल्शियम की कमी से दाने नहीं बनते, जो दाने हैं वो नहीं बनते। इसके उपचार हेतु की बात करें तो जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। किसका? जिप्सम का। इसीलिए एनपीके के साथ, एनपीके एनपीके के साथ नाइट्रोजन 15 केजी, 40 केजी और 60 केजी डाला जाता है, जबकि जिप्सम और डाली जाती है। इसी के साथ जिप्सम डाली जाती है 250 केजी प्रति हेक्टेयर। नाइट्रोजन की मात्रा कम डाली जाती है, फास्फोरस की ज़्यादा डाली जाती है और उससे भी ज़्यादा पोटास की डाली जाती है, जबकि जो जिप्सम है वो 250 किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बुआई से पहले ही मृदा में डाला जाता है। या फिर बुआई के समय नहीं डालते हैं तो जो प्रथम गुड़ाई की जाती है, निराई गुड़ाई की जाती है, निराई गुड़ाई की जाती है, वो कब की जाती है? पुष्पन के समय। तो पुष्पन के समय भी जिप्सम डाली जा सकती है, 250 किलो प्रति हेक्टेयर डाली जा सकती है। क्या जिप्सम का प्रयोग किया जा सकता है, जिसके दान, जिसके कारण दानों का अच्छे से विकास हो और अच्छे दाने भी बने, जिससे कि उपज भी अधिक प्राप्त होवे। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली की फसल में कौन से खरपतवारनाशी का प्रयोग किया जाता है? इमेजाथापिर, बेसालिन, दोनों या फिर सीमाजीन। तो मूंगफली में जो खरपतवारनाशी का प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है एक तो इमेजाथापिर, इमेजाथापिर और एक किया जाता है बेसालिन। इन दोनों का ही प्रयोग किया जाता है। यदि बेसालिन की बात करें तो बेसालिन का प्रयोग किया जाता है अंकुरण से पूर्व। मूंगफली की फसल में यदि खरपतवार नियंत्रण है तो खरपतवार नाशी का प्रयोग किया जाता है, तो बेसालिन खरपतवार नाशी का प्रयोग किया जाता है अंकुरण से पूर्व। जबकि इमाजेथापिर का प्रयोग कब किया जाता है? इमाजेथापिर का प्रयोग किया जाता है वो खड़ी फसल में किया जाता है। खड़ी फसल में यानी कि अंकुरण के बाद में इमेजाथापिर खरपतवार नाशी का मूंगफली की फसल में प्रयोग किया जाता है। जबकि बेसालिन का प्रयोग कब किया जाता है? अंकुरण से पहले बेसालिन नामक खरपतवार नाशी का प्रयोग किया जाता है। अब अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से मूंगफली की गुच्छे वाली किस्म कौन कौन सी है? जे एल चौबीस, जी जी टू, आर जी एक सौ इकतालीस या फिर ओल। ये तीनों ही किस्में मूंगफली की गुच्छे वाली किस्में हैं। तो इस क्वेश्चन का डी राइट आंसर होने वाला है। इसके अलावा अन्य किस्मों की बात करें कि गुच्छे वाली किस्में कौन कौन सी है, तो इसके अलावा अन्य किस्मों की बात करें तो मूंगफली के अन्य किस्में कौन कौन सी है गुच्छे वाली। इसके अलावा है एक तो है जे एल टू, जे एल चौबीस, ये नब्बे दिन में पक जाती है, नब्बे दिन में पक कर तैयार हो जाती है। इसके अलावा है जी जी टू, ये रेतीली मृदा के लिए उपयुक्त है। इसके अलावा यदि बात करें एक के चौबीस, इसके अलावा है ज्योति, टी बत्तीस, T M E seven nine, R G एक सौ इकतालीस, जे एल चौबीस। जे एल चौबीस नब्बे दिन में पककर तैयार हो जाती है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है मूंगफली की ऐसी कौन सी वेराइटी है जो नब्बे दिन में पक कर तैयार हो जाती है? उसका राइट आंसर होगा जे एल चौबीस। जी जी टू की बात करें तो रेतीली मृदा, यानी जहाँ पर रेतीली मृदा है वहाँ पर यदि मूंगफली बुआई की जा रही है तो वहाँ की जलवायु और मृदा के लिए उपयुक्त किस्म कौन सी है? जी जी टू किस्म उपयुक्त है। इसके अलावा यदि बात करें तो इसके अलावा अन्य किस्म कौन कौन सी है? इसके अलावा अन्य किस्मों की बात करें मूंगफली की तो इसके अलावा है एक तो है आर जी तीन सौ बयासी, इसके अलावा है फैजापुर, फैजापुर फर्स्ट, इसके अलावा है गिरनार, गिरनार टू। ये मूंगफली की गुच्छे वाली या झुमका वेराइटी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है निम्न में से मूंगफली की फैलने वाली किस्में कौन कौन सी है? आर एस बी सत्तासी, आर एस फर्स्ट, एम तेरह या फिर ओल। ये तीनों ही किस्में है वो मूंगफली की फैलने वाली वैरायटी है, फैलने वाली वैरायटी है। तो डी क्वेश्चन, डी इसका राइट आंसर होने वाला है। अब बात करते हैं फैलने वाली अन्य किस्मों की। तो एक तो है आर एस फर्स्ट। ये मूंगफली की जो दाने का रंग होता है वो हल्का गुलाबी होता है, हल्का गुलाबी। इसके अलावा बात करें तो आर एस बी सत्तासी, आर एस बी सत्तासी अर्ध विस्तारी किस्म है, ये मूंगफली की अर्ध विस्तारी किस्म है। इसके अलावा एम तेरह, इसमें दो माह की सुसुप्त अवस्था पाई जाती है। इसके अलावा है चंद्रा, इसके अलावा है चित्रा, चंद्रा, चित्रा, अंबर, गिरनार, जी जी बीस, ये मूंगफली की फैलने वाली किस्में हैं। अब बात करते हैं जो जी जी बीस और आर एस बी सत्तासी, ये दोनों ही मूंगफली की अर्ध विस्तारी किस्म है, अर्ध विस्तारी किस्म है। इसके अलावा आर जो एम तेरह है उसमें सुसुप्त अवस्था पाई जाती है दो माह की।
सुसुप्त अवस्था तोड़ने के लिए इंडोल एसिटिक एसिड और नेप्थेलिक एसिटिक एसिड का छिड़काव किया जाता है या फिर बुआई के समय बीजों को उच्च तापमान पर उपचारित किया जाता है। अब अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से मूंगफली की अर्ध विस्तारी किस्म कौन कौन सी है? आर एस बी सत्यासी, जी जी बीस, दोनों या फिर चित्रा। तो मूंगफली की आर एस बी सत्यासी और जी जी टू ये दोनों ही, ये दोनों किस्में ही अर्ध विस्तारी किस्म है, ये दोनों ही अर्ध विस्तारी किस्म है। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली के दानों में कौन सा विषैला तत्व पाया जाता है? गाइट्रोजन, ऑक्सीडेशन, अल्फाटॉक्सिन या फिर पोड। पोड की बात करें तो ये मूंगफली का फल कहलाता है। अल्फाटॉक्सिन विषैला तत्व है। मूंगफली में पाया जाने वाला विषैला तत्व कौन सा है? अल्फाटॉक्सिन है। ऑक्सीडेशन की बात करें तो मूंगफली के तेल में दुर्गंध आती है। गाइट्रोजन की बात करें तो ये सोयाबीन से संबंधित है, सोयाबीन में जो दुर्गंध आती है वो है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि मूंगफली के तेल में दुर्गंध किस कारण होती है? ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन के कारण मूंगफली के तेल में दुर्गंध आती है। इसके अलावा जो विषैला तत्व पाया जाता है मूंगफली में वो कौन सा पाया जाता है? अल्फाटॉक्सिन विषैला तत्व पाया जाता है। अब बात करें मूंगफली के कुल उत्पादन का उपयोग, कुल उत्पादन का उपयोग, मूंगफली के कुल उत्पादन का उपयोग में तेल की बात करें तो तेल निकाला जाता है इक्यासी प्रतिशत। खाने की बात करें तो खाने में छह प्रतिशत प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा बीज, बीज की बात करें तो बारह प्रतिशत बीज का प्रयोग बीज में और निर्यात में कितना एक प्रतिशत प्रयोग किया जाता है। तो मूंगफली के ते-, बीजों से तेल कितने, यदि एक क्विंटल मूंगफली का उत्पादन हुआ है उसमें इक्यासी किलो का तो तेल निकाला जाता है, छह किलो को खाने के काम में लिया जाता है, बारह किलो को बारह किलो जो बीज है उसका बीज यानी बुआई के रूप में और एक प्रतिशत मूंगफली का निर्यात किया जाता है। यानी सौ प्रतिशत उत्पादन में से अस्सी से इक्यासी प्रतिशत तो तेल के रूप में उपयोग किया जाता है मूंगफली का। इसके अलावा छह प्रतिशत मूंगफली का उपयोग खाने में किया जाता है, बीर बारह प्रतिशत बीज के रूप में किया जाता है और एक प्रतिशत मूंगफली का निर्यात किया जाता है विदेशों में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली का प्रमुख रोग कौन सा है? पीलिया, टिक्का, दोनों या फिर जल गलन। तो मूंगफली का पीलिया और टिक्का दोनों ही रोग प्रमुख है, तो सी राइट आंसर होने वाला है। पीलिया रोग की बात करें तो ये किसकी कमी से होता है? फेरस की कमी से होता है। मूंगफली की फसल में जो पीलिया रोग होता है वो किसकी कमी से होता है? फेरस की कमी से होता है। जबकि बात करें टिक्का रोग की, तो टिक्का रोग किसके कारण होता है? यह होता है एरिचिडोकला नामक कवक के कारण, एरिचिडोकला नामक कवक। और एक होता है परसोनेटा, परसोनेटा कवक के कारण होता है। इसके उपचार हेतु बाविस्टीन का छिड़काव किया जाता है, सॉरी बाविस्टीन से बीज उपचार किया जाता है। टिक्का रोग व्याधि से उपचार हेतु क्या किया जाता है कि बुआई के समय बीज उपचार किया जाता है, किससे? बाविस्टीन से। जबकि पीलिया रोग के निदान हेतु फेरस का स्प्रे किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली की सर्वाधिक उत्पादकता कितनी होती है? यानी सर्वाधिक उत्पादकता कितनी है? 10 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, 17 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, 20 से 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर या फिर 15 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तो मूंगफली की जो सर्वाधिक उत्पादकता है वो कितनी है? मूंगफली की सर्वाधिक उत्पादकता है 17 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, तो 20 का राइट आंसर होने वाला है। जबकि फैलने व गुच्छे वाली किस्मों की उपज तो वो तो 10 से 15 क्विंटल प्राप्त होती है, जबकि फैलने वाली किस्मों की बात करें तो 15 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज प्राप्त होती है। लेकिन उत्पादकता की बात करें तो मूंगफली की उत्पादकता है 17 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर मूंगफली की उत्पादकता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मूंगफली की टिक्का रोग रोधी किस्म है? चित्रा, कौशल, विक्रम या फिर एम तेरह। तो मूंगफली की टिक्का रोग रोधी किस्म कौन सी है? एम तेरह। मूंगफली की एम तेरह किस्म में टिक्का रोग नहीं होता है, तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। मूंगफली से संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे और अधिकतर क्वेश्चन एग्जाम पूछे जा चुके हैं और पूछे जा सकते हैं, उन सभी के बारे में आज की क्लास में डिस्कशन किया गया है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक रह गए हैं उनके बारे में बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं मूंगफली में पौधों की संख्या। यदि गुच्छे वाली किस्मों की बुआई की जा रही है तो बीज दर रखी जाती है 80 से 100 किलो, 80 से 100 किलो प्रति हेक्टेयर। और एक हेक्टेयर में कितने पौधों की संख्या लगाई जाती है?
एक हेक्टेयर में तीन पॉइंट तैंतीस लाख पौधे लगाए जाते हैं। और यदि फैलने वाली किस्मों की बुआई की जा रही है तो बीज दर कितनी रखी जाती है? 60 से 80 किलो प्रति हेक्टेयर। और एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगाए जाते हैं? दो लाख बाईस, दो पॉइंट बाईस लाख, यानी दो लाख बाईस हजार पौधे लगाए जाते हैं। दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि गुच्छे वाले किस्मों की बीज दर कितनी रखी जाती है, तो उनकी बीज दर रखी जाती है 80 से 100 किलो। और उनमें एक हेक्टेयर में पौधों की संख्या कितनी लगाई जाती है? तीन पॉइंट तैंतीस लाख प्रति हेक्टेयर पौधों की संख्या लगाई जाती है। यदि फैलने वाली किस्मों की बात करें तो उनकी बीज दर रखी जाती है 60 से 80 किलो प्रति हेक्टेयर और एक हेक्टेयर में पौधों की संख्या कितनी लगाई जाती है? दो पॉइंट बाईस लाख प्रति हेक्टेयर पौधों की संख्या लगाई जाती है। अब बात करते हैं यदि तापमान के बारे में, तो वार्षिक वर्षा की बात करें तो वार्षिक वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होना आवश्यक है। इष्टतम तापमान की बात करें तो 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड मूंगफली की फसल के लिए इष्टतम तापमान माना गया है। अब बात करते हैं टेस्ट वेट। एक तो टेस्ट वेट होता है और एक होता है सीड इंडेक्स। तो मूंगफली का टेस्ट वेट तो होता है 400 से 500 ग्राम और सीड इंडेक्स होता है वो होता है 45 ग्राम। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज भी हो सकते हैं कि मूंगफली का टेस्ट वेट कितना होता है। तो मूंगफली का टेस्ट वेट होता है 400 से 500 ग्राम, जबकि मूंगफली का सीड इंडेक्स कितना होता है? सीड इंडेक्स होता है 45 ग्राम होता है मूंगफली का सीड इंडेक्स। इसके अलावा मूंगफली का बॉटनिकल नेम क्या है? तो मूंगफली का बॉटनिकल नेम है अरेकिस। क्या है? अरेकिस, अरेकिस हाइपोजिया। मूंगफली का बॉटनिकल नेम क्या है? अरेकिस हाइपोजिया। इसके अलावा मूंगफली का कुल क्या है? लेग्यूमिनेसी, लेग्यूमिनेसी। मूंगफली का कुल लेग्यूमिनेसी है। गुणसूत्रों की संख्या की बात करें तो 40 गुणसूत्र है। और यदि उत्पत्ति स्थल की बात करें तो ब्राजील देश, मूंगफली का उत्पत्ति स्थल ब्राजील देश है। और जो मूंगफली का फल होता है, फल का प्रकार, फल का प्रकार तो पोड है, लेकिन मूंगफली का फल क्या कहलाता है? मूंगफली का फल नट कहलाता है। इसके अलावा यदि बात करें तो मूंगफली में दो से ढाई महीने की, जो एक से दो माह की, कितने दिन की, एक से दो माह की सुसुप्त अवस्था पाई जाती है।
एक से दो माह की सुसुप्तावस्था पाई जाती है। इसे तोड़ने के लिए नेफ्थेलिक एसिटिक एसिड और इंडोल एसिटिक एसिड का हार्मोन का छिड़काव किया जाता है। जो फैलने वाली प्रजाति होती है वो तो 120 से 150 दिन में पककर तैयार हो जाती है, लेकिन जो झुमका वेराइटी होती है वो 90 से 100 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि बात करें तो राजस्थान में मूंगफली कहाँ पर सर्वाधिक उत्पादित होती है? बीकानेर जिले में उत्पादित होती है। मूंगफली का एनआरसी कहाँ पर है? तो वो है जूनागढ़ गुजरात में। कहाँ पर है? जूनागढ़ गुजरात में है। इसके अलावा मूंगफली के उपयोग की बात करें, कुल उत्पादन के उपयोग की बात करें तो तेल इक्यासी प्रतिशत तो मूंगफली का तेल निकाला जाता है। खाने की बात करें तो छह प्रतिशत खाने में उपयोग किया जाता है। बीज की बात करें तो बारह प्रतिशत बीज के रूप में उपयोग किया जाता है और केवल मूंगफली का एक प्रतिशत निर्यात किया जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दो या तीन बार जेट में रिपीट हुआ क्वेश्चन है कि मूंगफली के कुल उत्पादन का कितना प्रतिशत प्रयोग मूंगफली का निर्यात किया जाता है, तो एक प्रतिशत निर्यात किया जाता है। इसके अलावा बात करें तो मूंगफली का टेस्ट वेट कितना होता है? टेस्ट वेट तो होता है कितना? टेस्ट वेट टेस्ट वेट होता है 400 से 500 ग्राम, जबकि सीड इंडेक्स कितना होता है? सीड इंडेक्स होता है 45 ग्राम। इष्टतम तापमान की बात करें तो 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड मूंगफली की खेती के लिए इष्टतम तापमान माना गया है। तिलहनी फसलों का बारे में और भी बात करें मूंगफली के, तो मूंगफली के अंकुरण के समय तापमान की बात करें तो अंकुरण के लिए 25 डिग्री से 27 डिग्री सेंटीग्रेड उपयुक्त तापमान माना जाता है। अब बात करते हैं मूंगफली की कुछ किस्मों के बारे में। तो एम तेरह किस्म है, वो टिक्का रोग रोधी किस्म है। इसके अलावा दो अर्धविस्तारी किस्म है, वो कौन कौन, सॉरी सबसे पहले जे एल चौबीस के बारे में बात करते हैं, ये नब्बे दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसके अलावा यदि बात करें तो मूंगफली की दो अर्धविस्तारी किस्में हैं, कौन कौन सी है? दो अर्धविस्तारी किस्में है, एक तो है आर एस बी सत्तासी और एक है, एक कौन सी है जी जी बीस।
ये दोनों किस्में अर्ध विस्तारी किस्म है मूंगफली की। इसके अलावा यदि उत्पादन की बात करें तो उत्पादन में मूंगफली की गुच्छे वाली किस्मों से 10 से 15 क्विंटल उपज प्राप्त होती है, जबकि फैलने वाली किस्मों से 15 से 20 क्विंटल उपज प्राप्त होती है। यदि उत्पादकता की बात करें तो मूंगफली की उत्पादकता होती है 17 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर मूंगफली की उत्पादकता मानी गई है। इसके तो आज की क्लास में जो हमने डिस्कशन किया है वो थे मूंगफली से संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उनके बारे में। यदि आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। आज की क्लास में हर मूंगफली खेती से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे, अधिकतर क्वेश्चन एग्जाम पूछे जा चुके हैं और वो आपकी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन सभी के बारे में डिस्कशन किया गया है। यदि आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। आज की क्लास में बस इतना ही, अगली क्लास में हम और भी डिस्कशन करने वाले हैं। अब अगली क्लास होने वाली है जीके की। बस थैंक यू।